Ek Jhetani Do Devrani. ममता की तीन बहुएं हैं, ईरा, नव्या और आकृति। सभी बहुओं की तरह इन तीनों में भी बहुत लड़ाई होती है, लेकिन जहां जेठानी ईरा हमेशा अलग रहती है, वहीं ईरा की दोनों देवरानियां नव्या और आकृति मिलकर ईरा को सबक सिखाती हैं। इनकी लड़ाई में बेचारी सास हमेशा फंस जाती है। हालांकि वो तीनों में तालमेल बिठाने की भी जतन करती है, लेकिन उसकी सभी कोशिशें नाकाम रहती हैं। अब देखना यह है कि एक जेठानी और दो देवरानी के बीच की लड़ाई क्या रंग लाएगी।
नव्या बहू, जरा बाहर तो आना और आकृति को भी साथ ले आना।
अपनी सास की आवाज़ सुनकर नव्या और आकृति अपने कमरे से बाहर आती हैं। जी माँ जी, आपने बुलाया हमें?
नव्या बहू, ये देख मेरी चप्पल टूट गई है, इसे ठीक करवा देना।
लेकिन माँ जी, ये तो बहुत पुरानी हो गई है, अब इन्हें फेंक दो ना।
अरे बहू, ऐसे कैसे फेंक दूं, अभी तो नहीं है, बस थोड़ी सी टूट गई है। तू इसे अच्छी तरह से ठीक करवा दे, मैं तो इन्हें दो चार साल और चला सकती हूँ।
माँ जी, आपने मुझे भी तो बुलाया था ना, मुझे भी चप्पल ठीक करवानी है क्या?
अरे नहीं बहू, तो गार्डन साफ कर दे, सभी पेड़ पौधों को अच्छी तरह से देखना है, जो भी सूखे या खराब पत्ते हो उन्हें काट देना और पौधों में खाद भी डाल देना।
ममता दोनों बहुओं को काम देकर चली जाती है। दोनों आपस में बात करती हैं। देखा आकृति तुमने, माँ क्या क्या काम देकर गई है हमें।
मुझे तो माँ जी ने माली बना दिया, अब पूरा दिन लग जाएगा इसी काम में।
माँ जी ने हमें तो ये फालतू का काम दे दिया, लेकिन जेठानी जी से कुछ भी नहीं कहती। आकृति ध्यान से देखो इन चप्पलों को, तुम्हें लगता है कि ये दो चार साल चल पाएंगी?
लगता है ये माँ जी इन चप्पलों का पीछा इतनी आसानी से नहीं छोड़ने वाली। हमारे बच्चों की मुंह दिखाई में भी यही देने वाली है।
पता नहीं माँ जी हमसे इतना भेदभाव क्यों करती हैं। जेठानी जी से तो कभी इस तरह के आलतू फालतू के काम नहीं कराती, और हम दोनों को तो बस चप्पल ठीक करवाने और गार्डन की सफाई के लिए ही रख रखा है।
चलो छोड़ो, अपना काम खत्म करते हैं, नहीं तो माँ जी की बातें कौन सुनेगा।
नव्या और आकृति अपने अपने काम में लग जाती है। अगले दिन ममता ईरा को कहती है,
ईरा बहू, मैं एक दो दिन के लिए अपनी बहन के घर जा रही हूँ। घर की सारी जिम्मेदारी तुम्हारे ऊपर है, ध्यान रखना। और हाँ, ये लो बिजली का बिल, आज शाम से पहले जमा कर देना, नहीं तो पेनल्टी लग जाएगी।
जी माँ जी, आप आराम से जाइए, मैं संभाल लूँगी सब कुछ। ममता चली जाती है, लेकिन यूं घर की सारी जिम्मेदारी ईरा के हाथ में सौंप कर ममता का जाना नव्या और आकृति को बिल्कुल पसंद नहीं आया।
आकृति, देखा तुमने, माँ जी सारी जिम्मेदारी जेठानी जी को सौंप कर गई है।
हम्म, माँ जी को जितना भरोसा जेठानी जी पर है ना, हम पर नहीं है। हमें ही कुछ करना पड़ेगा।
आकृति और नव्या ने ईरा को परेशान करना शुरू कर दिया। उन दोनों ने बिजली का बिल छुपा कर रख दिया और नमक, मिर्च और हल्दी के सारे डिब्बे भी गायब कर दिए। उसके बाद नव्या ने आकृति से कहा,
आकृति, हम थोड़ा घर भी बिगाड़ देते हैं, माँ को और भी ज्यादा गुस्सा आ जाएगा।
नहीं नव्या, ज़्यादा कुछ करेंगे तो माँ को शक हो जाएगा और जेठानी जी के साथ साथ माँ जी हमारी भी क्लास ले लेंगी। उन्हें लगेगा कि हम दोनों ने ही कुछ गड़बड़ की है।
हाँ हाँ, तुम ठीक कह रही हो, हमें जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए।
थोड़ी देर बाद ममता घर में आई तो ये सब कुछ देखकर कहती है,
ईरा बहू, तुम्हें घर की जिम्मेदारी देकर गई थी ना, ये क्या किया है तुमने?
क्या हुआ माँ जी?
बहू, किचन के सारे डिब्बे खाली है, जाने से पहले तो मैं सारा सामान भर कर गई थी। और हाँ, बिजली का बिल भरा या नहीं?
माँ जी, रात को जब मैं सोई थी किचन का सामान सही जगह और ठीक ठाक रखा था, लेकिन सुबह पता नहीं क्या हो गया। और बिजली का बिल तो उसी दिन से गायब है जिस दिन से आप मुझे देकर गई हैं।
ईरा बहू, घर में मसाले के डिब्बे नहीं, बिजली का बिल गायब, इन सबको जमीन खा गई या आसमान निकल गया? लापरवाही की भी हद होती है।
ईरा को सास की बात सुनकर बहुत दुख हुआ, लेकिन वो अपने मन में सोचने लगी, घर में मेरी दोनों देवरानियों के अलावा कोई नहीं था, हो ना हो ये काम इन दोनों का ही है। ईरा ने नव्या के कमरे की तलाशी ली तो उसने नव्या के कमरे में मसाले के डिब्बे देखे। ईरा ने वो डिब्बे खोले और नव्या के सारे कपड़ों पर बिखेर दिए। तो नव्या,
हो गया काम तमाम। <laughs> अब आकृति की बारी, उसे भी सबक सिखाना जरूरी है। हो ना हो बिजली का बिल उसी के पास होगा।
अब ईरा आकृति के कमरे में गई और आकृति के कमरे में उसे बिजली का बिल मिल भी गया। ईरा ने आकृति के अलमारी से कुछ रुपए निकाले और बिजली का बिल भर दिया।
इन दोनों ने मेरे साथ जो किया है उसकी ये सज़ा तो बहुत कम है। ये दोनों मुझसे इतनी नफरत करती हैं, अब मैं इन दोनों को मज़ा चखाऊंगी।
ईरा ठान चुकी थी कि वो अपनी दोनों देवरानियों को इतनी आसानी से नहीं छोड़ेगी। जब नव्या ने अपने कपड़े देखे तो वो समझ गई कि ये ईरा का काम है। वहीं आकृति ने भी अपने अलमारी के रुपए गिने तो उसे ईरा पर ही शक हुआ और समझ गई कि घर का बिजली का बिल कहाँ से भरा गया है। नव्या अलमारी के सारे कपड़े निकालकर धोने जा रही थी, तभी वहां पर आकृति आ गई।
अरे तुम ये सारे कपड़े कहाँ लेकर जा रही हो?
ये देखा आकृति, जेठानी जी ने कितनी सारी हल्दी, मिर्च और नमक मेरे कपड़ों पर गिराई है, सारे कपड़े खराब कर दिए। इन्हें धोने जा रही हूँ। और अगर माँ जी से जेठानी जी की शिकायत की ना तो वो तो मुझसे यही पूछेंगी कि हल्दी, नमक, मिर्च मेरी अलमारी में कहाँ से आए।
जेठानी जी ने मेरी अलमारी से रुपए निकाल कर बिजली का बिल जमा किया है, क्योंकि मेरी अलमारी से उतने ही रुपए गायब है जितना कि बिजली का बिल था और उसके साथ लगी पेनल्टी थी। और ये बात मैं भी माँ जी को नहीं बता सकती, क्योंकि उन्हें पता चल जाएगा कि बिजली का बिल मेरे कमरे में था।
हम्म, जेठानी जी सही खेल खेल गई हमारे साथ।
ईरा दोनों देवरानियों की बातें सुन रही थी। उसने सोचा, मेरी प्यारी देवरानियों, अभी मैंने खेल खेला कहाँ है, अभी तो खेल शुरू हुआ है। <laughs> नव्या, मैंने तुम्हें प्राचीन ना कर दिया ना तो मेरा नाम भी ईरा नहीं। और आकृति तुम्हारी तो मैं आकृति और प्रकृति दोनों ही बिगाड़ दूंगी। ईरा ये सब सोच ही रही थी, तभी ममता ने अपनी तीनों बहुओं को बुलाया।
ईरा, नव्या, आकृति, यहाँ आओ तुम तीनों।
जी माँ जी, आपने बुलाया?
देखो, कल हम सब लोग वैशाली मौसी की लड़की की शादी में जा रहे हैं। मुझे सुनार की दुकान से कुछ गहने मंगवाने हैं। मैं सोच रही हूँ कि तुम में से किसे भेजूं जो ये जिम्मेदारी निभा सके।
अब माँ जी मैं चली जाती हूँ।
अरे रहने दे बहू, मुझे पता है तुम कैसी जिम्मेदारी निभाती हो। मैं दो दिन के लिए क्या गई थी, तुमने तो घर की काया ही पलट कर दी।
अ, हम दोनों जाएं क्या?
हाँ, हम संभाल कर लाएंगे सारे जेवर।
ठीक है बहू, चली जाओ तुम दोनों, लेकिन ध्यान से जाना। हाँ।
नव्या और आकृति सुनार की दुकान पर चली जाती हैं और वहां से बहुत सुंदर सुंदर जेवर लेकर आती हैं। जब वो घर आती है तो उनकी सास सो रही थी। उन्होंने वो जेवर अपनी सास की अलमारी में रख दिए और वहां से चली गई। मौका पाकर ईरा ने वो गहने निकाल लिए और ममता जब सोकर उठी तो उसने अपनी बहुओं से पूछा,
नव्या, आकृति, तुम दोनों जेवर ले आई ना?
हाँ माँ जी, अब सो रही थी तो आपको उठाना ठीक नहीं समझा। आकृति, जाओ माँ जी की अलमारी से जेवर निकाल लाओ। अब आकृति को अलमारी में जेवर मिल ही नहीं रहे थे। जब उसे ममता के कमरे में गए हुए काफी देर हो गई तो सभी आकृति के पास आ गए।
क्या हुआ आकृति, इतनी परेशान क्यों हो रही हो?
हमने जो गहने यहाँ रखी थी वो यहाँ नहीं है। काफी देर से ढूंढ रही हूँ, मुझे मिल ही नहीं रहे।
अरे यहाँ रखे थे तो कहाँ चले गए? कोई भूत ले गया क्या?
<laughs> माँ, भूत तो जेवर पहनते नहीं ना, जरूर कोई चुड़ैल ले गई होगी। या फिर ये भी तो हो सकता है ना कि भूत अपनी गर्लफ्रेंड के लिए ले गया हो।
भाभी आप ना ज्यादा बनो मत, हमें पता है ये काम आपका है, आपने ही गहने चुराए हैं ना। नव्या, बस करो तुम दोनों, एक काम तो तुमसे ढंग से हुआ नहीं और ईरा बहू पर आरोप लगा रही हो।
जेवर मैंने लिए हैं, इस बात का कोई सबूत है क्या तुम्हारे पास?
हाँ माँ जी, इन्होंने पहले भी मेरी अलमारी से रुपए चुरा कर बिजली का बिल भरा था।
और माँ जी, जेठानी जी ने मेरी अलमारी के सभी कपड़ों पर हल्दी, नमक, मिर्च डाल दी थी। मुझे सारे कपड़े दोबारा धोने पड़े थे। ईरा बहू, ये दोनों क्या कह रही हैं? तुमने सच में ऐसा किया था?
माँ, वो सब गहने मैंने ही चुराए हैं, क्योंकि मैं अपनी प्यारी प्यारी देवरानियों की असलियत आपके सामने लाना चाहती थी। आप घर की जिम्मेदारी मुझे सौंप कर गई थी, तो इन दोनों ने ही बिजली का बिल गायब कर दिया और इन दोनों ने मिलकर नमक, हल्दी, मिर्च के डिब्बे भी गायब कर दिए। ममता ने जब नव्या और आकृति से पूछा तो उन दोनों ने सब कुछ सच सच बता दिया।
शर्म आनी चाहिए तुम दोनों को, एक ही घर में रहकर इतनी घटिया हरकतें करती हो।
ममता ने उन दोनों को बहुत डांट लगाई। दोनों बहुओं ने अपनी सास और जेठानी से माफ़ी तो मांगी, लेकिन ईरा को इस बात का पूरा यकीन है कि उसकी दोनों देवरानियों का हृदय परिवर्तन इतनी जल्दी नहीं हो सकता, तो वो आगे की चुनौतियों के लिए एकदम तैयार है।